केंत्रिय ग्रेह मंत्री अमिश शह का एक वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है किसी के वीडियो के साथ कुछ भी किया जा सकता है और फेक वीडियो बनाकर सर्कुलेट किया जा सकता है क्या अब देताओं को भी ये फेक वीडियो नहीं छोड़ने वाले भारत एट नाइन देख रहे हैं आप आपके साथ मैहू का जूर नराए केंट्रिय ग्रेह मंत्री अमिश्या का एक वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है वैसे तो डी फेक के जमाने में किसी के वीडियो के साथ कुछ भी किया जा सकता है और फेक वीडियो बनाकर सर्कुलेट किया जा सकता है आपने बहुत सारे ऐसे मामले सुने होंगे बहुत सारे ऐसे मामले देखे होंगे लेकिन सवाल ये है कि क्या अब निताओं को भी ये फेक वीडियो नहीं छोड़ने वाले और इन फेक वीडियो से क्या असर पड़ सकता है? क्या इसका भी खयाल किसी को नहीं है? और केंद्री एक ग्रह मंत्री जैसा पद आप सोचिए लेकिन इस तरह से भाषनों को बदल देना और गलत तरीके से सिर्फ वोट के लिए अगर ऐसा हो रहा है तो ये बहुत ही गलत राजनीती गंदी राजनीती कहीं जा सकती है और इस पूरे मामले में कुछ ऐसा ही नजर आता है केंद्रे ग्रह मंत्री अमिशा के छे छाड किये गए वीडियो से इस जुड़े मामले से दिल्ली पुलिस ने तिलांगाना के मुखे मंत्री रेवन्त रेड़ी सहित साथ राज्यों के सोना नेताओं को तलब किया है यानिकी इनकी सनलिपता है इसमें मामले के जाज के तहट पुलिस राजिस्थान, जार्खन, नागालेंड, उत्यप्रदेश, हर्याना और मद्यप्रदेश में भी गई है सूत्रे बताते हैं कि उत्यप्रदेश में समाजवादी पार्टी के एक लोग सभा उमीदवार और राजिस्थान और नागालेंड में कॉंग्रिस के दो नेताओं को भी मुबाइल फोन के साथ पुलिस के सामने पेश होने के लिए कहा गया है अब भाई पत इतना बड़ा तो फिर पूशताज तो होगी कि इंट्रे ग्रहिम मंत्री पद इतना बड़ा है उपर से आमीश यह उपर से बीजेपी का शाशन कैसे बख्षा जाएगा और सरसर गलत भी है अगर आपनी जो चीज नहीं बोली है भरे मंद से आप रैली को संबोधित कर रहे हैं आप ने उस शब्द का इस्तमाल नहीं किया लेकिन आपको कोई फेक वीडियो बनाकर गलत तरीके से लोगों की बीच आपके छवी खराब करने की कोशिश कर रहा है तो इस सरासर गलत है इस पर आक्शन होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए वैसे से पहले सोंबार को रेवन त्रेडी समित इलांगाना प्रदेश कमीटी कॉंगर्स कमीटी की सदस्ते शिफ कुमार अंबाला असमा तसलीम सतीश्मन ने नवीन पिट्टम को एक माई को पुलिस के सामने पेश होने के लिए तलब किया गया है जानकारी के लिए बता दू कि दिल्ली पुलिस ने रविवार को भाजपा और ग्रह मंत्राले के श्रिकायत मिलने के बाद के इस दर्ज किया इसके बाद दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल साइबर विंग की आई एफ एस ओ यूनिट ने भी अफ़ायार दर्ज की है आपको बता दे कि अफ़ायार की प्रतिक अनुसा ग्रह मंत्राले ने श्रिकायत में कहा कि ये पाया गया है कि कुछ छेड़ चाड़ की गए वीडियो फेस्बुक और ट्विटर पर प्रसारित किये जा रही है अब ग्रह मंत्राले की तरस इस पर क्या जवाब दिया गया ये भी जा लेते हैं ऐसा कहा गया लगता है कि वीडियो के साथ छेड़ चाड़ की गई है हुआ है राजनीती में कितनी बार बहुत सारी वीडियो के साथ छेड़ चाड़ किया जाता है जिसमें वह आलू से सोना वाणे की सोना से आलू गाने की बात कर रहे थे कुछ ऐसा ही वो वीडियो था, जिसके साथ थोड़ा सा कटपिस्ट करके उसको फ़णी अंदाज में चला दिया गया, Mems बना दिये गया क्योंकि MIMS का जमाना है लोग पसंद करते हैं इसी चीज़ें लेकिन अगर कोई सीरियस भाषन दे रहा है किसी बड़े मुद्दे पर आरक्षन जिससे मुद्दे पर आप उसको पूरी तरह से चर्चार कर देंगे तो ये गलत है इसमें सबदायों के बीच शिवेंस से पैदा करने की रादे से भ्रामक जानकारी फैलाई जा रही है यानि कि इससे अशान्ती हो सकती है शान्ती विवस्ता पर असर पर सकता है पूरी संभाब ना हो सकती है मंत्राले आगे कहता है कि हम अनरोद करते हैं कि कृपय कानून के प्रादधानों के मताबएक जरूरी कारवाई की जाए शिकायत के साथ रिपोर्ट दी गई है जिसमें उन लिंक और हैंडल का ब्यारा भी है जिसने ग्री मंत्री के चेरचाड किये गए वीडियो शेर किये जा रही है जी हाँ वीडियो में चेरचाड क्या हुई थी जरा ये भी जान लिजे सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आने के बाद विवाद खड़ा हो गया है विवाद तिन दिन से लगाता चल रहा है जिसमें कतित तोर पर ग्रेमंत्री आपिश्या को अनसूचित जाती यानि कि ST और अन्य पिशावर्क यानि कि OBC के लिए आरक्षर प्रावधानों को र है कुछ और रहे हैं लेकिन उस पॉइंट को इस तरह से सफाई सैड़ेट कर दिया गया कि उससे ऐसा लग रहा है कि अगर भाजपा आती है तो OBC, SC, ST का आरक्षर पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा जो की है नहीं आगे आप वीडियो को देखेंगे जानेंगे तो पत और OBC के रिजरेशन को हम समाप्त कर देंगे अब इस वीडियो के जरी तमाम सोचल मेडिया यूजर्स भारती जनता पार्टी और मिशा की आलोशना कर रहे हैं अब भई चुनाव का मौसम है तो कौन बरदाश करेगा कि किसी भी सिटिंग पार्टी जो पार्टी साशन में क उस पर इतना गंभीर इलजाम लगा है क्योंकि दुबारे से सरकार बनने जा रही है अब सरकार किसी की भी बने लेकिन हां राज्यती की लिहास से तो गलत है S.E.S.T.O.B.C. आरक्षण विरोधी होने का आरूप लग रहे हैं पहले भी पक्षिदल आरूप लगा रहे हैं कि वीजोपी समयधान खत्म करने का इरादा है वीजोपी का अब ये वाला वीडियो तो इससे कही न कहीं लोगों में ब्रामक ताफ फैलेगी और लोग कही न कहीं पूरी तरह से बॉइक वीजोपी कर सकते हैं क्योंकि दिख्या आरक्षण एक ऐसा मुद्दा है जो सालों सालों से इस पर लड़ाई होती आई है बहुत ही गंबीर मुद्दा है बहुत ही मार्मिक मुद्दा है और कहीं न कर इसको टच करने से राजनीता भी वश्टे है एक यानि के ट्विटर एक यूजर ने वीडियो शेर करते हुए कैप्शन दिया है भाजपा की सरकार बनेगी तो OBC, SC, ST का आरक्षण खत्म करेंगे अमेतर शाहा अभी देखना दिल्चस्प रहेगा कि OBC, ST और ST वर्ग इस बाग का जवाब का जवाब कैसे दीता है यह दिखाई दे रहा है इस पे और ऐसी दावों के साथ शेर किये गए अन्य पोस्ट भी है जहां जहां आप देखेंगे बहुत सारे आपको इसे पोस्ट मिल जाएंगे एकादुका पोस्ट रिडिक्ट भी हुए है लेकिन अभी भी यह पोस्ट है हाला कि यह वीडियो एडिक्टेड है इसको अगर आप ध्यान से सुनेंगे ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा अमिश्यहा ने 2023 में तेलंगाना में एक जनसभा को संबोधित करते हुए मुसल्मानों के लिए आरक्षन खत्म करने की बात कही थी वाइरल विडियो वी-6 चानल का बताया रहा है RC का लोगोँ है जिससे पता चलता है कि विडियो तेलगूर न्यूज आॉटलिट वि-6 न्यूज से लिया गया है जब इस विडियो को वी-6 न्यूज की यूच्ट चानल पर सर्च किया गया तो 23 अपरेल 2023 का अमिशाह के भाशन का एक वीडियो मिला वीडियो का सीज़ शेक केंदरी मंत्री अमिशाह ने मुस्लीम आरक्षड पर टिक्पिनी की तो आपने सुना यहाँ पर अमिशाह का वीडियो वीडियो में दो 38 का जो समय है ना यहाँ पर अमिशाह को कहते वे सुना जा सकता है कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो गैल समयधानिक मुस्लीम आरक्षड को हम समाप्त करतेंगे यह अधिकार तिलांगाना के SCST और OBC का है वो अधिकार उन्हें मिलेगा और मुस्लीम आरक्षड को हम पूरी तरह से समाप्त करतेंगे अब इससे ही स्पर्ष्ट हो गया है कि वारल विडियो को एडिट किया गया है ताकि नेगिटिव भाजपा को दिखाया जाए तिलांगाना में क्योंकि देखिए दक्षण के अगर मैं बात करूँ दक्षण में बीजपी का हाथ थोड़ा सा तंग है हिंदी भाजप्रदेश में तो बहुत अच्छे से भाजपा अपना पर्चम लहरा रहे है लेकिन दक्षण में थोड़ा थोड़ा तंग है असले वीडियो में अमिशाह ने मुस्लिम आरक्षण खत्म करने की बात गई थी वारल मीडियो में उनके शब्द S.C.S.T. और O.V.C. को आड़िट करके मुस्लिम से बदर दिया गया जब अमिशाह के अधिकारिक यूट्यूब चैनल पर भी जनसभा का पूरा वीडियो देखा गया तो एरेली अप्रेल 2023 को तिलंगाना के चिवल्ला में आज़ित की गई थी वीडियो में 14 मिनट 58 सकेंड मिनट की समवदी पर वारल वीडियो वाला हिस्सा सुना और देखा जा सकता है बारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो एक घेर समवेधानिक मुस्लिम रिजर्वेशन को हम समाप्स कर देंगे जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में अप्रेल 25-2024 को भी तेलंगाना के सिद्धुपीट में एक रेली को संबूदित करते हैं मिश्यानि सरकार बनने पर तेलंगाना में मुस्लिमों के आरक्षन को खत्म करने का अलान किया था ये साथ मिनट की समयवदी पर वीडियो देखा जा सकता है हमने पाया कि दिल्ले पुलिस के स्पेशल सेन ने ग्रेह मंत्रिया मिश्या के अरक्षन से जुड़े भाषन के अलिटिट वीडियो को सोचल मीडिया पर फैलाने के मामले में फैयार भी दर्ज की है ग्रेह मंत्राले वारिल वीडियो के प्रसार को लेकर दिल्ले पुलिस में शिकायद भी कराई है तिलांगाना में मुस्लिमों को अन्य पिश्रा वर्ग शेणी किते हैं सिक्षा और रोजगार में 4% अरक्षन का लाम मिलता है हाला कि ये कोटा OBC के मौजुदा कोटे में कटौती करके नहीं बलकि OBC के एक अरक्षनी है जिसे BCE कहा जाता है इसके तेहत लागू किया गया इस अरक्षन को कई बार कोर्ट में चुनौती दी जा चुकी है फिलहाली मामना सुप्रीम कोर्ट में है देखें काई ना काई इन वीडियो तीनों वीडियो को आप देखेंगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि भाषन में S.C.S.T. और OBC आरक्षन खत्म करने की कोई बात नहीं थी बलकि तेलांगाना में मुसल्मानों को मिलने वाला आरक्षन को खत्म करने की बात गईग इसलिए देश सोचल वीडिया पर जो दिख रहा है वो सब कुछ सही नहीं होता सच नहीं होता इसलिए पहले अगर जब भी आपके पास कोई ऐसा वीडियो आए उसे पर्खें देखें तब जाके उससे सर्कुलेट करें यहीं हम आपसे उमीद रखते हैं और आपी कमेंट क पर बाक करेंगे ठाने करेंगे